hello friends, तो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं एक लेटेस्ट अपडेट को लेकर। वो लेटेस्ट अपडेट ये है कि जो हमारा Gmail app है, आप इस सबको आप सब इसको यूज़ करते होंगे, और जो Google Meet है जो फ़िलहाल में ही लॉन्च किया गया है इंडिया के अंदर, तो अब ये दोनों एक साथ आ चुके हैं। अब आपको Gmail के अंदर ही जो Google Meet है उसका एक ऑप्शन दिखाई देगा और उस पर जाकर अपना आप गूगल मीटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहीं पर मैं बात करूं लास्ट मंथ की, तो लास्ट मंथ गूगल ने अनाउंसमेंट किया था कि हम जो Gmail में एक टैब ऐड करने वाले हैं Google Meet का, यानी आप कह सकते हैं इन दोनों को साथ लाने वाले हैं, और ये दोनों ही आपके स्मार्टफोन्स के अंदर, फिर चाहे वो ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड हो या आईओएस हो, दोनों के अंदर ये ऑपरेट कर सकेंगे आप इसको। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं लास्ट वीक की, तो लास्ट वीक में गूगल ने जो आईओएस यूज़र्स हैं उनके लिए इसको, इस फीचर को कह सकते हैं आप रोल आउट कर दिया था और उनके लिए इस फीचर को अवेलेबल करा दिया था। और अगर मैं बात करूं मंडे की, तो मंडे को गूगल ने बताया है कि उन्होंने एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए इस फीचर को अवेलेबल करा दिया है और अब एंड्रॉयड यूज़र्स भी इस फीचर का यूज़ कर सकेंगे आसानी से अपने स्मार्टफोन्स के अंदर अपने एक Gmail अकाउंट के साथ। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपके लिए इसमें क्या है और आपके लिए क्या बेनिफिट है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, उसको बताने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जैसे आप अपने Gmail app को यूज़ करते हैं उसके अंदर आपको एक डेडिकेटेड टैब मिलेगा, यानी कि कह सकते हैं आप एक Google Meet का एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे। पहला होगा ज्वाइन मीटिंग और दूसरा होगा आपका क्रिएट मीटिंग। इन दोनों की हेल्प से आप कोई भी मीटिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। मीटिंग का मतलब आप video conferencing कर सकते हैं किसी के साथ भी जिसके पास एक Gmail अकाउंट है और एक स्मार्टफोन है, और उसी के साथ आप किसी भी मीटिंग को ज्वाइन भी कर सकते हैं। कोई और मतलब आपके ऑफिस से मान के चलो कोई मीटिंग्स हो रही हैं उनको आप कनेक्ट कर सकते हैं। आप कहीं पर काम करते हैं वहाँ से कर सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके पास एक Gmail होगा जिस पर आपके नोट्स वगैरह, आप ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं तो उस पर आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट होगा, अलग से आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो ये ऐप, जो टैब आएगा Gmail के अंदर, वो एक डेडिकेटेड टैब होगा कि आपको बस एक बार अपडेट करना है आपका Gmail, जब ये फीचर आएगा Gmail के अंदर उसके बाद आपको ये हमेशा के लिए मान के चलिए एड ऑन हो जाएगा आपके Gmail के अंदर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपनी जो शेड्यूल मीटिंग्स हैं उनको भी आप ज्वाइन कर पाएंगे फ्यूचर में, या फिर आप कह सकते हैं फ्यूचर जो मीटिंग्स आप करना चाहते हैं उनको भी आप ज्वाइन कर पाएंगे। तो कुल मिला के फ्रेंड्स बात यह है कि आपको अपना Gmail app को लीव नहीं करना पड़ेगा, उसको छोड़ना नहीं पड़ेगा इन सब कामों के लिए, आपको किसी और एप्लीकेशन पर जाना नहीं पड़ेगा। और इसी की तरफ, इसी की हेल्प से आप अपने Gmail app पर जो भी वीडियो मीटिंग आप करना चाहेंगे वो हो सकेगी आसानी से। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं इसके वेब वर्जन की कि आप इसको लैपटॉप पर वेब वर्जन इसका यूज़ कर सकते हैं, वो ऑलरेडी रोल आउट कर दिया गया है। आप इसको वहां पर जाकर अपने Gmail अकाउंट में देख सकते हैं, वहां पर आपको ये दिखाई दे जाएगा, इसमें एक जो Google Meet का ऑप्शन आ चुका है ऑलरेडी। और अगर मैं बात करूं ऑल यूज़र्स के लिए, यानी कि हम सभी यूज़र्स के लिए जो मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं या फिर कुछ भी यूज़ कर रहे हैं, तो उनके लिए जो कंपनी है उसने कहा है कि 20 तारीख से लेकर उसके बाद पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये फीचर सभी को अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इसी से समझ सकते हैं कि कितना फास्ट इस पर कंपनी काम कर रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसको आपको जो ऑप्शन आपको इसमें मिलता है Gmail के अंदर, उसको आप हाइड भी कर सकते हैं। अपनी जो Gmail की सेटिंग में जाकर उसमें एक आपको ऑप्शन दिखेगा शो मी गूगल टैब, ऐसा कुछ आपको ऑप्शन दिखेगा, उसको आप डीसेलेक्ट कर सकते हैं और आपके डीसेलेक्ट करने के बाद वो वहाँ से हट जाएगा, और आप ऐसा नहीं करते हैं तो वो ऑलरेडी वहीं पर रहेगा। तो फ्रेंड्स, मैं होप करूँगा कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आज आपको दी है वो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं जवाब जरूर दूंगा। धन्यवाद।